नमस्कार, आप सब कैसे हैं? आशा है स्वस्थ होंगे। आजकल गले की खिचखिच कफ खांसी होते ही डर लगने लगता है। आज मैं ऐसा देसी नुस्खा लेकर आई हूँ जो आजमाया हुआ है दादी नानी के ज़माने से और एक ही खुराक में आपको तुरंत आराम मिलेगा। जी हाँ, ये ऐसी देसी दवाइयाँ हैं जो हमें तुरंत आराम देती हैं और लंबे समय तक इनका फ़ायदा बना रहता है तथा ये बीमारी को जड़ से ख़त्म करती हैं। ऐसे देसी नुस्खे हमें हमेशा आजमाने चाहिए जिनसे हमें आराम मिले और कोई साइड इफ़ेक्ट भी ना हो। इसके लिए सबसे पहली चीज़ है अदरक, जो हर घर में होती है। किचन की शान है अदरक, हल्दी और दूसरी चीज़ हल्दी है, तीसरी चीज़ है रॉक सॉल्ट, सेंधा नमक। और फिर हम लेंगे किचन से ही एक और चीज़, काली मिर्च। इन चारों चीज़ों को बराबर मात्रा में ले लें, दो दो चम्मच ले लें। इनको फिर बारीक पीस लें, खल्लड़ में पीस लें या फिर ओखली में कूट लें। आप मिक्सी में जार में भी डालकर पीस सकते हैं। जब ये चारों चीज़ें आप पीस लें, सपोज़ किसी एक व्यक्ति के लिए बनानी है तो आपको एक एक चम्मच चारों चीज़ें लेनी है और उसकी आपको कम से कम पंद्रह खुराकें बना देनी है, यानी क्वार्टर चम्मच की एक खुराक बनेगी, चौथाई चम्मच की। जिस भी चम्मच से आप लें, वैसे चाय वाला छोटा चम्मच लें, उतना ही एक बार में काफ़ी होता है। और फिर इस पाउडर को आप शहद में मिलाकर चाटें दिन में तीन बार, बहुत जल्दी आराम होगा। नाक यदि बंद है तो देसी नुस्खा एक और अपनाएं। ये है सरसों का तेल, इसको नाक में लगाएं और एक एक बूंद दोनों नाखूनों में डाल लें, तुरंत आराम मिलेगा। और हाथों पैरों पर मलने के लिए सरसों का तेल और केरोसिन ऑयल, मिट्टी का तेल जिसे कहते हैं, बराबर मात्रा में मिला लें, हथेलियों और तलवों पर मलें, बहुत जल्दी सर्दी खांसी से छुटकारा होगा। ये आजमाए हुए नुस्खे हैं। और जैतून का तेल भी आप नाक में भी एक एक बूंद डाल सकते हैं और हथेलियों और तलवों पर मलें। इनसे बहुत जल्दी शरीर की गर्मी वापस आती है और इन चीज़ों से छुटकारा होता है। तुरंत गले का चिपका हुआ कफ भी छूटेगा। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने कामों में व्यस्त रहें। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।